Hello everyone, मैं आपके साथ मनोज विर्मा, यह एक वीडियो है cover order के उपपर, fires cover order के उपपर, तो आपके यहाँ पर मैं काफी सारे doubt किलियर करूँगा और आपको cover order लगा के दिखाऊंगा, तो जैसे कि आप देखोगे कि हम यह syntax page पे हैं, तो हम cover order पे किलिक करेंगे, यहाँ पर symbol दालेंगे, जिसी stock पर हम काम करना चाहते हैं, हम IOC दाल देते हैं, इसे capital में select करना है, IOC अन्दर आता है, IOC अन्दर आता है, IOC दालेंगे, इधर quantity 1 दालेंगे, इन दोनों के ऊपर मैं वीडियो दिखाऊंगा, पहले आपको मैं market order दिखा देता हूँ, जैसे market order किलिक करोगे, यहाँ पर stop loss आ रहा है, आपको पता है cover order में stop loss होता है, मैं 0.1 दाल देता हूँ, जिस भी price पर buy करेगा, suppose मानो यह 90 रुपे पर buy करता है, तो 89 रुपे पर इसका stop loss होगा, एक रुपे नीचे अपना stop loss ले लेगा, और अगर मैं इधर percentage select कर देता हूँ, तो 1% नीचे लगा देगा, तो मैं भी percentage select नहीं करता, इसे generate कर देता हूँ, यह cover order का syntax generate हो गया, इसे मैंने copy करा, trading view account पे गया, यहां मैंने पहले से एक alerts बना रखा, इसको change कर देता हूँ, आपके सामने, आज जा मैंने यहां tag लिखा, आप कुछ भी लिख सकते हो tag के बदले, और मैंने इस syntax को डाला, webhook URL मेरा पहले से add है, इसे मैंने save करा, save करने के बाद आप इदर देखोगे, यह save है, और इदर देखोगे, तो position में कोई भी position नहीं, न order में कोई order है, तो आपके सामने मैं इस cover order को डाल रहा हूँ, मैं इसे tigger कराता हूँ, horizontal line से, जैसे मैं इसे tigger कराऊँगा, मेरी एक position फायर्स पे दल जाएगे cover order की, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो हमारा order tigger हो गया, और आप देखोगे position में cover order की position आ गई, और अगर इसका stop loss देखे तो stop loss यह रहा, जो की 83 रूपीज पर आया है, because हमने एक रूपे नीचे का stop loss लगाया था, इस तरीके से cover order गलता है, और साथी साथ मैं आपको बता दू, cover order के साथ मैं एक चीज और दिखा देता हूँ, इधर गए हम, अभी हमने यह दाला था market order, अगर मुझे limit order करना है, तो मैं limit order पर क्लिक करूँगा, यह limit order बन जाएगा, अब काफी लोगों को problem होती है, पी यार क्या है, पी यार का मैं बता दू, अगर कोई चीज 100 रूपे की चल रही है, और आपको 99 रूपे की लेनी है, तो इधर 99 डालो गया, जो कि आप देख रहे हो, तो अब यह क्या करेगा, यह एक bid लगाएगा, मैं generate कर देता हूँ, जो भी price get होगा, target का, उस price से 1 रूपे नीचे bid लगा देगा, तो आपके सामने में यह order लगाने जा रहा हूँ, तो मैंने इसे हट आया, इधर डाला tag, इंटर मारा, और सेफ करा, सेफ करने के बाद आप इसे मैं जैसे टिगर करा हूँगा, तो आप देखोगे इधर alerts आएगा, वेट करते हम alerts आने का, और यह भी टिगर नहीं हुआ, यह alerts आगया, अगर आप इधर जाके देखोगे, तो यहाँ पर मेरी एक limit order आएगा, यह देख सकते हैं, इधर आपको working order में दो order दिख रहे हैं, तो एक इसका stop loss है, जो cover order का, और एक इनने bid लगाई है, तो और यह दो order आपको इधर दिख रहे हैं, time के साथ देखना चाहते हैं, आप time के साथ भी देख सकते हो, तो I think last के दो order जो हैं, वही हैं, जो मुझे समझ आ रहे हैं, तो इसमें एक stop loss है, जो stop loss दलता है और एक इसके bid लगे भी है, I hope आपको पता चल गया होगा, limit order कैसे दालते हैं, cover order में, thank you for watching this video and bye.